So hey guys, welcome back to a new video. आज मैं आप सभी के लिए एक बार फिर से लेकर आ गया हूँ कुछ बेहद ही खौफनाक सच्ची घटनाएं लेकर। घटना की तरफ बढ़ने से पहले बस आपसे इतना ही बोलना चाहूँगा कि अगर आपको अपने साथ घटी कोई घटना मुझे बतानी है तो आप उसे स्क्रीन पर दिख रही मेरी इंस्टाग्राम आईडी या फिर मेरे व्हाट्सएप नंबर के ज़रिए मुझ तक पहुंचा सकते हैं। आपकी स्टोरी सुनाने में मुझे बहुत ही खुशी होगी। राहुल, मेरी बात का विश्वास करो। ये कहते ही कृतिका की आंखों से आंसू आ जाते हैं। कृतिका कहती है, तुम्हारे घर में कुछ तो अजीब है। ओहो कृतिका, तुम आज भी इन सब बातों पर यकीन करती हो? तुम थक गई हो इसलिए ये सब कह रही हो। जाओ सो जाओ। इतना कहकर राहुल फ़ोन काट देता है। कुछ समय पहले मुंबई के बड़े शहर में एक आलीशान घर के सामने लोगों की भीड़ इकट्ठा थी और लोग सामने खड़े शख्स जिसने बढ़िया सूट बूट पहन रखा था और सभी लोग आकर उसे जन्मदिन की मुबारकबाद दे रहे थे। मुबारक हो यशवंत सिंह, ऐसा कहते हुए एक आदमी आगे आया। यशवंत सिंह ये देखकर बहुत खुश था क्योंकि वो आदमी उसका खास मित्र था। अरे गिरधर, तुमने आने में इतनी देर कैसे कर दी? दोनों दोस्त मिलकर बातें करते हैं। तभी पीछे से एक लड़की आती है। हैप्पी बर्थडे पापा। ये लड़की कृतिका थी जो कि काफ़ी सुंदर और स्वभाव से काफ़ी अच्छी लड़की थी। चलो कृतिका बेटा, अंदर तुम्हारी बहन तुम्हें बुला रही है। कृतिका की माँ वसुंधरा उससे बोलती है, हाँ माँ आई। इतने में उसकी छोटी बहन के अंदर से आवाज़ आती है, दीदी आज मुझे बेसन के लड्डू खाने हैं, बनाना मत भूलना। कृतिका अपने भाई बहनों में सबसे बड़ी और समझदार भी थी। इधर दिल्ली में एक बड़ा बिजनेसमैन रहता था जिसका नाम था राजवीर। उसके बेटे का नाम राहुल था। राहुल की माँ रुक्मणी देवी, उसके चाचा चाची मुकेश और रानी, उसकी बुआ और उसके दादा दादी, ये सभी लोग जॉइंट फैमिली में रहते थे। कुछ समय के बाद कृतिका के पापा के मित्र गिरधर कृतिका के लिए रिश्ता लेकर आते हैं। पापा, मैं अभी शादी नहीं करना चाहती, मुझे अभी और पढ़ना है, मुझे अपने भाई बहनों के साथ अभी और रहना है। बेटी, मैं जानता हूँ कि तुम अभी पढ़ना चाहती हो, लेकिन मैं भी चाहता हूँ कि मेरी दो बेटियों में से एक की शादी तो मेरे सामने हो जाए। न जाने भगवान की इच्छा कब हो और मुझे कब कुछ हो जाए। कृतिका उदास आवाज़ में मुंह बनाते हुए बोलती है, आप ये सब मत कहा करें, मुझे बहुत बुरा लग रहा है।
आप अभी बूढ़े कहाँ हुए हो? इतना कहकर कृतिका अपने पापा के गले लग जाती है। अगर बाप बेटे की बात हो गई हो तो अब नाश्ता कर लिया जाए। कृतिका की माँ कहते हुए नाश्ता लेकर आती है। सभी लोग नाश्ता करते हैं। दीदी खा लो जितना खाना है, शादी के बाद तो सबसे बाद में मिला करेगा। हंसते हुए रूबी बोली, है ना अनुज? हाँ दीदी, उसका छोटा भाई बोला। नहीं बेटा, वहाँ ऐसा नहीं है, वहाँ बहुओं को बेटियों की तरह रखा जाता है। हमें बस एक पढ़ी लिखी संस्कारी लड़की चाहिए जो कि कृतिका है, गिरधर बोलते हैं। कृतिका के पापा बोलते हैं, गिरधर अगर हम उनसे एक बार मिल लेते तो ठीक रहता। हाँ क्यों नहीं, गिरधर खाना खाते हुए बोला। तो फिर कल तैयार हो जाना। ठीक है, मैं चलता हूँ अब। गिरधर और कृतिका के पापा उनसे मिलने जाते हैं। तब कृतिका के पापा बोलते हैं, अरे गिरधर, ये तो बहुत बड़ी हवेली है। माना कि हम भी ऊंचे खानदान से हैं, लेकिन ये तो कुछ ज़्यादा ही ऊंचे खानदान के लोग लगते हैं। क्या इन्हें हमारी कृतिका पसंद आई? क्यों नहीं, वो अपने बराबरी की नहीं बल्कि उन्हें तो संस्कारी और पढ़ी लिखी बहू चाहिए। जैसे ही दोनों मेन गेट पर पहुंचते हैं, वैसे ही दो आदमी उनका स्वागत करते हुए उन्हें अंदर ले जाते हैं। एक व्यक्ति सामने सोफे पर बैठा था जिसकी उम्र यही कोई 50-60 के आसपास की होगी। अरे गिरधर भाई, आओ बैठो। जी बिल्कुल, ये मेरे दोस्त हैं यशवंत सिंह, मैं इन्हें आपके बेटे के रिश्ते के लिए लाया हूँ। ये घर किसी और का नहीं बल्कि राहुल का है। यशवंत सिंह बोलते हैं, तो आप हमें दहेज के बारे में बता दीजिए, कितना क्या लेंगे? राजवीर यानी कि राहुल के पापा, जी नहीं, हमें कोई दहेज नहीं चाहिए, हमें बस हमारी बहू चाहिए। जी बिल्कुल, तो आप हमारे यहाँ कब आएंगे? हम तो भाई कल ही लड़की देखने आएंगे और जल्द ही शादी करवा देंगे। लेकिन इतनी जल्दी क्या है? यशवंत बोलते हैं, अभी तो हमने लड़के को देखा भी नहीं। तभी मुकेश, जो कि राहुल के चाचा थे, वो आते हुए बोलते हैं, राहुल को देखने की ज़रूरत ही नहीं है, वो हर किसी को पसंद आ जाता है, क्योंकि हमारा राहुल है ही इतना हैंडसम। लेकिन फिर भी आप देखना चाहते हैं तो 2 दिन के बाद वो आएगा, किसी बिजनेस के काम से अभी फ़ौरन गया हुआ है। अच्छा, तो जब आप हमारी कृतिका को देखने आएंगे तो राहुल को भी साथ ले आइएगा। जी बिल्कुल, राजवीर बोलते हैं। सभी लोग थोड़ी देर बातें करते हैं और फिर गिरधर और यशवंत वहाँ से चले जाते हैं। रास्ते में दोनों बातें करते हुए बढ़ रहे होते हैं। गिरधर, तू इतनी दूर रिश्ता लेकर आया है? अरे नहीं यशवंत, तेरी तरह मेरा एक दोस्त है जो उस हवेली की देखरेख करता है, तो उसी ने मुझे बताया था कि ऐसी ऐसी बात है। लेकिन गिरधर, हमारी कृतिका ज़्यादा दूर हो जाएगी।
अरे यशवंत, बेटी तो पराया धन है, पता है कृतिका थोड़ी दूर हो जाएगी लेकिन राज करेगी पूरी ज़िंदगी। कृतिका के पापा उदास चेहरे से कहते हैं, हाँ ये तो है। 2 दिन के बाद हवेली के सभी लोग कृतिका के घर आते हैं और उन्हें कृतिका बहुत पसंद आती है। उनके साथ राहुल भी आया था और सच में राहुल बहुत अच्छा था, लेकिन वो एकदम चुपचाप बैठा हुआ था। कृतिका की बहन को ये थोड़ा अजीब लगा, लेकिन उसने बड़ों के बीच में बोलना सही नहीं समझा। सभी लोग रिश्ता पक्का करके चले जाते हैं। पापा, मुझे राहुल जी जो थोड़े अजीब लगे। नहीं वैसे तो बहुत अच्छे हैं, हैंडसम है, लेकिन जब से वो आए तब से बिल्कुल चुपचाप बैठे रहे। गिरधर बोलते हैं, अरे बेटा कुछ बिजनेस का टेंशन होगा इसीलिए। इधर राहुल अपनी माँ से बोलता है, आपसे किसने बोला था मेरे लिए लड़की देखने के लिए? मैं आपके साथ इसलिए गया था क्योंकि आपने मुझे कसम दी थी, लेकिन मुझे क्या पता था आप लोग मुझे इस मकसद से ले जा रहे हो। राहुल की माँ रुक्मणी बोलती है, बेटा कब तक तुम अकेले रहोगे? मुझसे तुम्हारा अकेलापन देखा नहीं जाता। माँ, मैं अकेला नहीं हूँ, सुनैना अब भी मेरे दिल में रहती है और उसकी जगह मैं किसी और को कभी नहीं दूंगा। तभी राजवीर वहाँ कमरे में आते हैं और बोलते हैं, तुम्हारा मन हो या ना हो लेकिन तुम्हें शादी करनी पड़ेगी। राजवीर का कहना घर में कोई नहीं टाल सकता था, लेकिन मैं शादी नहीं करूँगा। राजवीर बोलता है, रुक्मणी समझाओ अपने बेटे को, वरना अनर्थ हो जाएगा। ऐसा बोलकर उसके पापा चले जाते हैं। राहुल, अगर तुमने शादी नहीं करी तो मैं जहर खा लूँगी। रुक्मणी बोलती है, माँ ये आप क्या बोल रही हो, मैं कुछ नहीं सुन सकती। राहुल को अपनी माँ की बात का डर था, इसीलिए वो आखिरकार शादी के लिए मान जाता है। कुछ दिनों के बाद कृतिका और राहुल की शादी हो जाती है। कृतिका जब पहली बार अपने ससुराल पहुंचती है तो हवेली को देखते ही उसे थोड़ा अजीब सा लगता है। वो मन ही मन सोचती है कि शायद वो पहली बार यहाँ पर आई है, इसीलिए उसको ऐसा लग रहा है। आओ बहू, गृह प्रवेश करो, रुक्मणी बोलती है। कृतिका अपने पैरों से लोटे को मारती है, तभी बहुत तेज़ से हवा चलने लगती है और एकदम से आसमान में काले बादल छा जाते हैं। रुक्मणी जल्दी बहू को अंदर ले आओ, राजीव बोलता है। बहू के आते ही हवेली पर काले बादल छाने लगे। रानी बोलती है। रानी राहुल की चाची थी। मुकेश जवाब देता है, तुम जब भी बोलती हो उल्टा ही बोलती हो, चुप रहा करो। कृतिका के गृह प्रवेश के बाद सब शांत हो जाता है।
कृतिका राहुल के कमरे में बैठी थी, तभी राहुल वहाँ आता है और कहता है, देखो ये शादी मुझसे ज़बरदस्ती करवाई गई है। मैं तुम्हें कभी भी अपनी पत्नी का दर्जा नहीं दे सकता। अगर तुम चाहो तो अपने पापा को बुलाकर ला सकती हो, क्योंकि मेरी पत्नी। इतना बोलकर राहुल रुक जाता है और कहता है कि फैसला तुम्हारे हाथ में है, लेकिन मुझसे किसी तरह की कोई उम्मीद मत रखना। इतना बोलकर वो कृतिका के पास जाता है और तकिया और बिस्तर उठा के वहाँ से बाहर चला जाता है। ये सब सुनकर कृतिका एकदम हैरान हो गई थी। उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। वो बस उस ओर देखे जा रही थी जहाँ राहुल गया था। थोड़ी देर के बाद कृतिका रो रो कर अपनी हालत ख़राब कर लेती है। थोड़ी देर बाद जब राहुल कमरे में अपना फ़ोन लेने के लिए आता है तो देखता है कि कृतिका ज़मीन पर पड़ी हुई थी। तभी राहुल कृतिका को उठाकर बेड पर लिटा देता है और जल्दी से उसके ऊपर पानी के छींटे डालता है। कृतिका शायद ये सब सह नहीं पाई थी, इसीलिए वो बेहोश हो गई थी। अगली सुबह कृतिका जब तैयार होकर आती है तब रुक्मणी बोलती है, कितनी सुंदर है हमारी बहू, किसी की नज़र ना लगे। सभी घर वाले कृतिका को बड़े ध्यान से देख रहे थे और थोड़ी देर के बाद राहुल आता है। वो भी कृतिका को देखता रहता है। अब अपनी बीवी को देखता ही रहेगा या नाश्ता भी करेगा। राहुल बिना कुछ कहे खाने की टेबल पर बैठ जाता है। रानी, एक काम कर, तू तब तक बहू को हवेली घुमा दे। चिढ़ते हुए रानी बोलती है, हाँ अब यही तो काम है मेरा। कुछ बोला तुमने रानी? नहीं नहीं कुछ नहीं। ठीक है जाओ फिर। रानी कृतिका को पूरी हवेली घुमाती है। रानी कृतिका को हवेली के पिछले हिस्से में ले जाती है और कृतिका को पीछे की ज़मीन दिखाती है। तभी कृतिका की नज़र एक कमरे पर पड़ती है जिसके दरवाजे पर बहुत धूल जमी हुई थी। उस कमरे के आगे गैलरी बनी थी और गैलरी में इतने सारे जाले थे मानो वहाँ पर कई सालों से सफाई ना हुई हो। जैसे ही कृतिका उसमें जाने लगती है वैसे ही रानी उसका हाथ पकड़कर उसे खींच लेती है। जब कृतिका रानी को देखती है तो रानी का पूरा शरीर पसीना पसीना हो चुका था और वो कृतिका से चिल्लाते हुए बोलती है, ये तुम्हारा घर नहीं है कि जहाँ मन करा वहाँ चली गई। लेकिन चाची जी, ये तो ऐसा लगता है कि मानो कई सालों से बंद है। ऐसा क्या है इस कमरे में जो आप। इससे आगे कृतिका कुछ कहती, रानी उसे वहाँ से ले जाती है और फिर कृतिका से कहती है, वहाँ भूल कर ही मत जाना, अगर जीजी को पता चल गया ना तो पता नहीं मेरा क्या होगा, समझी तुम? जी। रानी वहाँ से चली जाती है। रानी कृतिका से इसलिए चिढ़ती थी कि वह कभी नहीं चाहती थी कि राहुल की शादी ना हो। वो चाहती थी कि पूरी प्रॉपर्टी उसके बेटे अनुज को मिले।
आखिर ऐसा क्या है उस कमरे में जो चाची जी को इतना गुस्सा आ गया? कृतिका ये सोचते हुए अपने कमरे की तरफ चली जाती है। कृतिका उस कमरे के बारे में बुआ जी से पूछने जाती है। बुआ के कमरे के बाहर काफ़ी सारे बेलपत्र, फूल और भी कुछ पूजा पाठ वाली चीज़ें लगी हुई थी। कृतिका बुआ के कमरे में जाती है। बेटा कृतिका, आओ आओ, तुम तो बुआ से मिलने भी नहीं आई। नहीं बुआ, ऐसी बात नहीं है। बुआ से थोड़ी देर बात करने के बाद कृतिका बोलती है, बुआ जी एक बात पूछूं? हाँ बिल्कुल पूछो। वो हवेली के पिछले हिस्से में एक कमरा है। इससे पहले कृतिका कुछ और कहती, बुआ जी का पूरा शरीर ठंडा हो गया और उनके पसीने छूटने लगे। बुआ जी क्या हो गया आपको? कृतिका ने उनके ऊपर हाथ फेरा और उन्हें पानी पिलाया। बुआ जी कृतिका की तरफ देख रही थी। फिर थोड़ी देर बाद वो बोली, बेटा वो स्टोर रूम है, लेकिन तुम उसके बारे में क्यों पूछ रही हो? कृतिका को पता था कि बुआ जी झूठ बोल रही हैं। कुछ नहीं, आप सो जाइए और आराम करिए। कृतिका बुआ जी को सुलाने के बाद अपने कमरे में वापस आ जाती है। कृतिका अपने आप से बोलती है, आखिर ऐसा क्या है उस कमरे में जिससे पूछो वो झूठ बोल रहा है और घबरा भी जाते हैं। मुझे खुद इस बात का पता लगाना पड़ेगा। तभी राहुल कमरे में आता है। क्या हुआ, क्या पता लगा कर रहोगी? नहीं कुछ नहीं। देखो कृतिका, मैं तुमसे कुछ पूछना चाहता हूँ, क्या तुमने कल वाली बात पर विचार करा? राहुल कृतिका को वापस जाने वाली बात बोल रहा था। देखो राहुल, मेरी शादी तुमसे हो चुकी है। पता है अगर मैं घर वापस गई तो मेरे माँ बाप तो जीते जी मर जाएंगे। तुम मुझे अपनी पत्नी मानो या मत मानो, हमारी शादी अब हो चुकी है। चलो कोई नहीं, पति पत्नी नहीं, हम दोस्त बन के तो साथ रह सकते हैं ना। राहुल बोलता है, ठीक है, क्योंकि मैं अपनी कुछ नहीं, लेकिन इस बात का पता हम किसी को नहीं लगने देंगे कि हमारे बीच का रिश्ता पति पत्नी जैसा नहीं है। प्लीज़। ठीक है। करीबन रात के 12:30 बज रहे थे और कृतिका को नींद नहीं आ रही थी, तो वो बाहर निकलकर बालकनी में खड़ी होकर ठंडी हवा का मज़ा ले रही होती है। तभी उसे उस कमरे के बारे में याद आता है। कृतिका खुद से सोचती है, ये सही मौका है उस कमरे में जाने का। कृतिका धीरे से अपने कमरे का दरवाज़ा खोलती है और बाहर निकलती है। कृतिका धीरे धीरे आगे बढ़ती है। तभी एकदम से तेज़ तेज़ हवा चलने लगती है। लगता है आज तूफान आने वाला है। पर उसे कहाँ पता था कि ये तूफान जिसके बारे में उसे आभास हो रहा था, ये बाहर नहीं बल्कि उसकी ज़िंदगी में आने वाला है।
उस कमरे के ठीक सामने कृतिका खड़ी थी और धीरे धीरे अपने कदमों से आगे बढ़ रही थी। उसकी गैलरी में जालों को साफ करते हुए वो अंदर जा रही थी। जैसे ही कृतिका ने उस कमरे के दरवाजे पर हाथ रखा, मानो किसी ने उसका हाथ पकड़ लिया। एक पल के लिए कृतिका की सांसें मानो रुक गई थी। कृतिका थोड़ा जोर लगाती है तो कमरे का दरवाज़ा खुल जाता है खुद ब खुद, और इतनी तेज़ हवा आती है मानो उस कमरे से कोई चीज़ बाहर निकली हो। कृतिका जब अंदर जाती है तो सब कुछ देखकर चौंक जाती है, क्योंकि बुआ जी ने उससे बोला था कि ये स्टोर रूम है, जबकि वहाँ पर सब जला हुआ था। कृतिका एक चीज़ से टकराकर गिर जाती है। जब वो इधर उधर देखती है तो उसकी नज़र ज़मीन पर पड़ी एक तस्वीर पर जाती है। वो तस्वीर भी आधी जल चुकी थी, इसीलिए साफ नहीं दिख रही थी। कृतिका जब उस कमरे की खिड़की से झांकती है तो उसके पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है। उस कमरे की खिड़की से कृतिका का रूम साफ दिखाई दे रहा था। ये कैसे हो सकता है? मुझे यहाँ एक हफ्ता हो गया, मैंने अपने कमरे से ये कमरा कभी नहीं देखा। तभी कृतिका की नज़र उस तस्वीर पर पड़ती है जिससे वो अभी अभी टकराकर गिरी थी। कृतिका को लगा जैसे उस तस्वीर में जो लड़की थी उसकी आंखें लाल होने लगी थी। कृतिका वहां से भागते हुए सीधे अपने कमरे में आती है और दरवाज़ा बंद कर लेती है। थोड़ी देर के बाद अच्छा फील करने के बाद जब वो उस बालकनी से देखती है तो सच में अब कृतिका को वो रूम अपने कमरे से दिख रहा था। जबकि कृतिका इस बालकनी में पहले कई बार आ चुकी थी, बट पहले कभी भी उसे ये रूम यहाँ से नहीं दिखा था। रुक्मणी बोलती है, कृतिका आज सबको मंदिर चलना है, जल्दी तैयार हो जाना। ठीक है माँ जी। कृतिका जब तैयार होकर आ रही थी तभी अचानक उसका पैर फिसल जाता है और वो गिर जाती है। सभी लोग कृतिका के पास आते हैं। राहुल जल्दी से कृतिका को सहारा देकर उठाता है। भाभी आप गिर कैसे गई? पता नहीं मुझे, अनुज बोलता है, पता नहीं मुझे ऐसा लगा मानो किसी ने मुझे धक्का मारा हो। क्या पागल हो गई हो तुम? अकेले आ रही थी ऊपर से, सबने देखा। अब तुम मंदिर तो जा नहीं सकती क्योंकि उस मंदिर की पहाड़ी के लिए थोड़ा पैदल चलना पड़ता है। नहीं मामा ठीक हूँ, मैं चल सकती हूँ। कृतिका उठने की कोशिश करती है लेकिन उसके पैर मानो किसी के द्वारा जकड़े जा चुके थे। माँ मैं कृतिका के पास रुक जाता हूँ, आप लोग जाइए, राहुल कहता है। सभी लोग चले जाते हैं। पूरी हवेली में कृतिका और राहुल अकेले थे।
राहुल कृतिका को कमरे में बिठाकर बाहर चला जाता है। तभी कृतिका की नज़र उस कमरे पर पड़ती है। कृतिका जो देखती है उसकी आंखें फटी की फटी रह जाती है। उस कमरे में एक लड़की थी जिसने कि लाल साड़ी पहन रखी थी। कृतिका को उसका पूरा चेहरा नज़र नहीं आ रहा था क्योंकि उसके बालों से उसका आधा चेहरा ढका हुआ था और उसकी एक आंख कृतिका को घूर घूर कर देख रही थी। कृतिका जब थोड़ा पास जाती है तो उसे वहां पर कोई नहीं दिखाई देता। कृतिका इसे वहम समझकर इस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देती। शाम 7 बजे तक सभी लोग वापस आ जाते हैं। थोड़ी बहुत बातें करने के बाद सब लोग खाना खाकर अपने अपने कमरे में चले जाते हैं और सो जाते हैं। रात में 2:30 बजे कृतिका को किसी की आहट से नींद खुल जाती है। कृतिका को महसूस होता है कि उसका पैर एकदम ठीक है। तभी कृतिका के कमरे के दरवाजे पर किसी की दस्तक होती है। वो दरवाज़ा खोलती है तो वहाँ पर कोई भी नहीं होता। जब वो नीचे आकर देखती है तो वहाँ पर भी कोई नहीं था। तभी कृतिका देखती है कि देवांशी छत की तरफ जा रही थी। देवांशी अनुज की बहन थी। देवांशी इतनी रात को छत पर क्या करने जा रही है? देवांशी रुको, चिल्लाते हुए कृतिका उसके पीछे पीछे जाने लगती है। जब वो ऊपर जाती है तो देखती है कि देवांशी छज्जे पर पैर लटकाकर बैठी हुई थी। कृतिका की तरफ देवांशी की पीठ थी। ये देखकर कृतिका की चीख निकल पड़ी और तभी सभी घरवाले बाहर निकलकर छत पर आकर देखते हैं। पर यह देखकर कृतिका की हालत ख़राब हो जाती है क्योंकि घर वालों के बीच में देवांशी भी खड़ी थी। जब वो पीछे पलट कर देखती है तो वहाँ पर कोई नहीं था। इतनी रात को तुम क्या कर रही हो यहाँ पर? रुक्मणी बोलती है। कुछ नहीं माँ, नींद नहीं आ रही थी इसलिए हवा खाने आई थी। कृतिका को अब कुछ समझ नहीं आ रहा था कि उसके साथ क्या हो रहा है। सब लोग अपने अपने कमरे में चले आते हैं। अब अक्सर ही कृतिका को अपने साथ किसी और के होने का एहसास होता था। कृतिका जब राहुल की अलमारी साफ कर रही थी तब अलमारी में से एक एक करके उसमें से 3-4 फ़ोटो गिरते हैं। जब फ़ोटो उठाकर वो देखती है तो उसमें एक लड़की थी जो कि राहुल के साथ शादी के बंधन में बंधी हुई थी। कृतिका के ये सब देखकर होश उड़ जाते हैं। वो गुस्से से उन तस्वीरों को लेकर नीचे जाती है और चिल्लाती है, माँ, पापा, बुआ जी, चाचा चाची सभी लोग नीचे आओ। पहले कभी भी किसी ने कृतिका को इतने गुस्से में नहीं देखा। माँ के आते ही कृतिका रोते हुए फोटो दिखाते हुए माँ से पूछती है, ये सब क्या है और ये लड़की कौन है और ये राहुल के साथ क्यों है? इससे पहले कृतिका कुछ कहती, सुनैना, रानी बोलती है। रुक्मणी रानी को आंखें दिखाती है और बोलती है, कृतिका ये तस्वीर तुम्हें कहाँ से मिली? माँ पहले मेरे सवाल का जवाब दीजिए।
पत्नी है ये मेरी, कहते हुए राहुल ऊपर से नीचे आता है और कृतिका के हाथों से फोटो छीन लेता है। एक पल के लिए कृतिका की सांसें मानो रुक जाती है और वो ज़मीन पर बैठ जाती है। अब कृतिका के मन में बस एक ही सवाल था, कहाँ है सुनैना? कृतिका ने सुनैना के बारे में खूब पता करने की कोशिश करी पर उसे कुछ नहीं पता चल पाया। कृतिका के साथ होने वाली घटना, कृतिका के साथ इतना कुछ हो चुका था कि वो सहन नहीं कर पा रही थी। उसने अब सोच लिया था कि वो सारी बात अपने घर पर कहेगी, पर कोई उसकी बात का विश्वास नहीं करता और राहुल ने साफ कह दिया था कि अगर तुमने ये सब बताया तो पूरे घर वाले इस बात को झुटला देंगे। कुछ दिनों तक ऐसे ही चलता रहा। कहीं वो लड़की कृतिका को पंखे पर बैठी दिखती तो कभी दीवार पर उल्टी चलती हुई। फिर तो ये घटनाएं परिवार के सारे सदस्यों के साथ होने लगी। अब सभी को कृतिका की बात पर भी यकीन होने लगा कि उसे वो दिखाई देती है। राहुल इस समय घर पर नहीं था। बाकी सभी घर वालों के साथ ये सब हो रहा था, पर राहुल इस सबसे अनजान था। जब परिवार को विश्वास हो गया कि हवेली में कोई अदृश्य शक्ति है, तो अगले दिन सभी परिवार के लोग पहाड़ी वाले मंदिर में रहने वाले बाबा के पास जाते हैं। मंदिर में पहुंचते ही बाबा को बताने से पहले ही बाबा कहते हैं, मुझे सब पता है। बाबा हम क्या करें, वो कौन है और हमारे घर में क्यों है और कहाँ से आई है? कृतिका बोलती है। बाबा रुक्मिणी देवी की तरफ देखकर बोलते हैं, वो इसी घर की है। आप क्या कहना चाहते हैं बाबा, साफ साफ कहिए। बेटा तू सब्र रख, तुझे पता चल जाएगा। रानी कहती है, बाबा आप उपाय बताइए। सभी बड़े लोग मेरे साथ आइए। मुकेश और देवांशी बाहर खड़े रहते हैं और बुआ जी, रुक्मणी देवी और रानी और दोनों के पति अंदर जाते हैं। कृतिका, बेटी तुम भी आओ। बाबा अपने मंदिर की कोठरी में चले जाते हैं और वहाँ से 3 गुड़िया लेकर आते हैं। इन गुड़ियों का रंग काला, आंखें लाल लाल और उन पर सिंदूर लगा हुआ था। बाबा ने वो गुड़िया देते हुए कहा, पहली गुड़िया की पूजा विधि। पूजा करने के बाद इस गुड़िया के बाएं पैर में एक कील तुम्हारी चाची को लगानी है और दाएं पैर में उनके पति को। तीसरी गुड़िया की पूजा हवेली के बीचों बीच और ये नींबू हरी मिर्च रखकर उसके सिर पर एक कील तुम्हारी सांस को लगानी है। फिर तुम्हें उस गुड़िया की मुंडी अलग करके वहाँ से भाग जाना है। याद रखना, इस सब में बच्चे ना हो। ठीक है बाबा, मैं मुकेश और देवांशी को अपने घर भेज दूंगी, कृतिका बोलती है। वो ऐसा ही करते हैं।
उसी रात सबने पूजा की तैयारी करी। तभी बहुत तेज तूफान आता है, मानो कोई उन्हें ये सब करने से रोक रहा था। लेकिन कृतिका ने सबसे कहा कि कोई भी रोकना मत, हमें जो करना है जल्दी करना है और बिना डरे करना है। दो गुड़िया की पूजा करने के बाद तीसरी गुड़िया की पूजा बाकी थी और जैसे ही रुक्मणी उस पर कील लगाने चलती है तभी अचानक रुक्मणी दीवार से लड़ जाती है, मानो कोई अदृश्य शक्ति उस पर हमला कर चुकी थी। कृतिका संभालते हुए जल्दी से उनसे कील लगवाती है और उसका सर अलग करके जल्दी से सब लोग वहां से भाग जाते हैं। घर के बाहर लगे दरवाजे पर शीशे से सब लोग देखने लगते हैं। तभी ज़मीन पर से खुले बाल वाले, लंबे नाखून से, गंदे से कुर्ते में पूरा जला हुआ शरीर और हाथ पैरों से चलते हुए एक आत्मा उन सभी को आती हुई दिखाई देती है। सभी लोग उसे देख रहे थे। वो गुड़िया के सर से निकला खून अपनी जीभ से चाट रही थी। तभी अचानक वो शीशे से आकर चिपक जाती है। सभी लोग वहां से चिल्लाकर भाग जाते हैं और बाबा के पास जाते हैं। पर बाबा उन लोगों को देखते के साथ ही ये बात बोलते हैं, आपकी बहू कहाँ है? कृतिका कहाँ गई? अभी तो हमारे साथ ही थी, चाची बोलती हैं। घर के सभी सदस्य कृतिका को ढूंढने लगते हैं। अनर्थ हो गया, जिसका डर था वही हुआ। चलो सब हवेली में। सब बाबा के साथ हवेली चल देते हैं। रात काफ़ी हो गई थी, तूफान आने वाला था, हल्की बारिश हो चुकी थी। जब सब लोग हवेली पहुंचते हैं तब तक तूफान ने भी दस्तक दे दी थी। पूरी हवेली अंधेरे में डूब चुकी थी। हवेली का मेन गेट पहले से ही खुला था और सब ने अपने अपने फ़ोन जलाए। सब ने कृतिका को ढूंढना शुरू करा, पर कृतिका पूरी हवेली में ही नहीं थी। बाबा, कृतिका कहाँ है? रुक्मणी बोलती है। बाबा ने चारों तरफ देखा और तभी बाबा को वो कमरा दिखता है और वो उस तरफ इशारा करते हुए बोलते हैं, वहाँ है। ये सुनकर रुक्मणी देवी का पूरा शरीर पसीने में डूब जाता है और सभी लोग उस कमरे की तरफ बढ़ते हैं। बाबा पूरा कमरा देखते हैं और तभी सबकी निगाहें कृतिका पर पड़ती हैं और सबकी रूह कांप जाती है। जो कृतिका कुछ देर पहले उनके साथ थी उसका भी हाल देखकर सभी के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। बाल खुले, हाथों पर फाफले, मानो किसी ने उसे जला दिया हो। एक सफ़ेद कुर्ता और उसके सिर पर उसके दोनों पैर, दीवार की तरफ मुंह। ऐसी थी कृतिका भी। उसकी सिसकियों से पूरी हवेली गूंज रही थी। आगे की दीवार पर नाखूनों से लिखा था रुक्मणी, पर अंधेरा होने के कारण शायद किसी की नज़र उस पर पड़ी नहीं थी। रुक्मणी कृतिका के कंधों पर हाथ रखकर उसे उठने के लिए कहती है। तभी कृतिका अपनी भरभरासी आवाज़ में बोलती है, सुनैना।
ये नाम सुनते ही घर के सभी सदस्य पूरी तरह हिल जाते हैं। सुनैना, ये कैसे हो सकता है? चाची बोलती हैं। तभी कृतिका दीवार पर चढ़ जाती है और रुक्मणी की तरफ बढ़ने लगती है। तभी बाबा कुछ मंत्रों का उच्चारण करने लगते हैं। बाबा के हाथ पैर अपने आप मुड़ना शुरू हो जाते हैं। बाबा अपने आप को संभाल पाते उससे पहले ही कृतिका ने बाबा को हवा में उड़ा दिया और बाहर फेंक दिया। सभी लोग डर के बाहर आ जाते हैं। बाबा ने कराहते हुए कहा, अब वो किसी को नहीं छोड़ेगी। उसके अंदर सुनैना की आत्मा है, वो एक पवित्र आत्मा है, उसका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। जो पाप हुआ है उसे भुगतना पड़ेगा। क्या मतलब बाबा? सुनैना की मौत तो उसी कमरे में शॉर्ट सर्किट से आग लगने के कारण हुई थी। नहीं, ये सच नहीं है। ये सुनकर चाची हैरान हो जाती हैं। बाबा, अब आप ही हमें सबसे बचा सकते हैं। इतने में दरवाज़ा अपने आप बंद हो जाता है। ठीक है, हमारे गुरुजी 2 दिन के लिए तपस्या में लीन हैं। तब तक तुम लोग घर के मंदिर में बेलपत्र और रुद्राक्ष से मंदिर के चारों तरफ गोला बना लो। याद रहे, जब तक वो रेखा बनी रहेगी तब तक आप लोगों को कुछ नहीं होगा। इतना कहकर बाबा वहाँ से चले जाते हैं। जीजी, वो बाबा क्या कह रहे थे? क्या हुआ था 5 साल पहले? सुनैना की मौत हादसा ही थी या फिर? तुम्हें पता भी है रानी तुम क्या कह रही हो? रुक्मणी लड़खड़ाते हुए बोली। तभी आवाज़ आती है, माँ। ये आवाज़ सुनकर रुक्मणी के कान ही सतर्क हो जाते हैं, क्योंकि राहुल वापस आ गया था। रुक्मणी नहीं चाहती थी कि राहुल को ये सब पता चले। रानी राहुल के आते ही उसे सब कुछ बता देती है। क्या कह रहे हैं आप लोग, ऐसा कुछ नहीं होता। और हाँ, एक बात और, कृतिका को मैं अपनी पत्नी का दर्जा नहीं दूंगा, लेकिन जब से मेरे साथ कृतिका आई है तब से मैं खुश रहने लगा हूँ। अब मैं कृतिका को खुश रखूँगा और कृतिका के साथ। ऐसा बोलते हुए राहुल सबके मना करने के बावजूद सीधा उसी कमरे की तरफ जाता है जहाँ कृतिका थी, और उसे वहाँ पर कृतिका दिखाई नहीं देती। वो वहीं से चिल्लाता है, चाची कहाँ है कृतिका? यहाँ तो कोई नहीं है। क्या आप मेरे साथ मजाक कर रहे हो? राहुल आज पहली बार इतना खुश था। यहीं तो थी। पीछे से आते हुए सब लोग बोलते हैं। सभी इधर उधर देखते हैं, लेकिन वहाँ सच में कोई नहीं था। तभी रानी एक तरफ देखती है, पर जो वो देखती है उसे देखकर उसके मुंह से आवाज़ नहीं निकलती। सभी लोग उस तरफ देखते हैं जहाँ रानी की नज़र होती है, और ये देखकर राहुल के होश उड़ जाते हैं। कृतिका दीवार पर उल्टी लटकी थी और राहुल को प्यार भरी नज़रों से देख रही थी। तभी उससे धीरे धीरे नीचे उतरना शुरू करा और कीड़े की तरह चल चल कर राहुल के गले लगकर वो ज़ोर ज़ोर से रोने लगती है। एक मिनट के लिए राहुल को भी सुनैना की याद आ जाती है। तभी कृतिका की पकड़ उस पर मजबूत हो जाती है। राहुल झटके से अपने आप को उसे अलग करता है। कृतिका की आंखें लाल और मुंह से हल्का सा खून निकल रहा था, मानो अभी वो किसी को मार डालेगी।
कृतिका अब गुस्से से रुक्मणी की तरफ बढ़ रही थी। वो अपनी गर्दन टेढ़ी करके एक रहस्यमयी हंसी हंसते हुए आगे बढ़ रही थी और वो फिर रुक्मणी पर हमला करती है। उससे पहले ही राहुल सबको भागने के लिए कहता है और सीधे सब लोग मंदिर में आ जाते हैं। अब तो कृतिका भी उनके पीछे पीछे दोनों हाथों को ज़मीन पर रखती हुई आ रही थी। सब समझ गए थे कि कृतिका के शरीर में किसी आत्मा का वास है। कृतिका मंदिर में प्रवेश नहीं कर पा रही थी। घर के सभी सदस्य धीरे धीरे नींद के आगोश में जा रहे थे, क्योंकि कई दिनों से हादसों की वजह से वो सो नहीं पा रहे थे और सबकी नींद उड़ी हुई थी। लगभग रात के 1 बज रहे थे, तभी किसी के रोने की आवाज़ सुनाई देती है और सबकी नींद खुल जाती है। राहुल जब चारों तरफ देखता है तो उसे कोई नज़र नहीं आता। तभी उसकी नज़र नीचे फर्श पर जाती है तो देखता है वो कि कृतिका उसकी तरफ एक उम्मीद से देख रही थी, मानो कुछ कहना चाह रही हो, मुझे बचा लो। राहुल कृतिका की ऐसी हालत देखकर मंदिर की दहलीज पार करने ही वाला होता है कि तभी राहुल के पापा यशवंत सिंह उसका हाथ पकड़ लेते हैं और कहते हैं, बेटा ये उसकी चाल हो सकती है। तभी कृतिका बोलती है, पापा मैं आपकी बहू हूँ, मुझे बचा लो, और ज़ोर ज़ोर से रोने लगती है। कृतिका को ऐसे लाचार देख राहुल पर रहा नहीं जाता और वो अपने पिता का हाथ छोड़कर मंदिर से बाहर आ जाता है। जैसे ही वो मंदिर की दहलीज पार करता है, वो रोने की आवाज़ एक डरावनी हंसी में बदल जाती है। राहुल जैसे ही मंदिर जाने के लिए वापस पलटता है, एक हवा का झोंका उसे उड़ाते हुए पीछे वाली दीवार से टकरा देता है। राहुल पर अब उठा नहीं जाता। सभी घर वाले उसे मंदिर में आने के लिए बोलते रहते हैं। कृतिका दीवार पर उल्टी लटकी हुई एक डरावनी हंसी हंस रही थी। मेरे होते हुए तुमने किसी और से शादी कैसे करी? राहुल हिम्मत करके पूछता है, कौन हो तुम और मेरे परिवार को क्यों मारना चाहती हो? इस सवाल पर कृतिका का गुस्सा मानो दुगना हो जाता है और वो बुरी आवाज़ में चीखने लगती है, सबको मार दूंगी मैं, सबको। राहुल ने जब उसके हाथ में देखा तो वो समझ गया कि कृतिका के अंदर किसकी आत्मा है, क्योंकि उसने वो ब्रेसलेट पहन रखा था जो राहुल ने अपनी पहली पत्नी सुनैना को दिया था, जिसे वो अपनी जान से ज़्यादा चाहती थी। उसे विश्वास नहीं हो रहा था कि ये सुनैना की आत्मा है, इतनी भयानक, लेकिन वो चाहती क्या है? अब राहुल के मन में कई सारे सवाल गूंज रहे थे। तभी कृतिका नाखूनों से खुदेरना शुरू करती है और यह आवाज़ पूरी हवेली में गूंज रही थी। कुछ देर के बाद सुबह हो चुकी थी। कृतिका अब वहाँ नहीं थी। सभी लोग मंदिर से आए और जहाँ कृतिका बैठकर अपने नाखूनों से कुदेर रही थी वहाँ वो लोग आकर देखने लगे। राहुल ने ध्यान से देखा तो वहाँ पर कुछ लिखा हुआ था। जब सबने समझ समझ कर पढ़ा तो सबकी रूह कांप गई और राहुल को एक बहुत बड़ा झटका लगा। लेकिन ये कैसे हो सकता है? हत्या?
राहुल, मैं तुम्हारी सुनैना, क्या तुम्हें मेरी याद नहीं आती जो तुमने दूसरी शादी कर ली? कभी ये पता भी नहीं करा कि सुनैना की मौत कैसे हुई। क्या सच में मेरी मौत शॉर्ट सर्किट से हुई या किसी और वजह से? तुम्हारी सुनैना मरी नहीं थी, मारी गई थी, हत्या की गई थी मेरी, और कातिल घर में घूम रहा है। ये सब पढ़ के सब एक दूसरे की तरफ देख रहे थे और सबके दिलों की धड़कन बढ़ चुकी थी। तभी घर में बाबा और बाबा के गुरुदेव का आगमन होता है। गुरुदेव बोलते हैं, अनर्थ हुआ है इस हवेली में। सभी लोग पूछते हैं, क्या हुआ गुरुदेव? इससे पहले कोई और कुछ पूछता, गुरुदेव बोलते हैं, पूजा की तैयारी करो, आज रात पूजा करनी होगी। लगभग रात के 12 बजे घर के सभी लोग पूजा में बैठ जाते हैं। पूजा शुरू होते ही उस कमरे के गेट बहुत तेज़ तेज़ किया। पूजा शुरू होते ही उस कमरे के गेट काफ़ी तेज़ आवाज़ के साथ खुल जाते हैं और उनमें से सुनैना निकलकर दीवार पर चलते हुए हाथों पर पड़े फफोलों के फूटने के कारण उनमें से खून टपकता है और गुरुदेव के आगे सर झुकाकर उसका चेहरा लटक जाता है और चेहरे पर एक अजीब सी हंसी रहती है। कौन हो तुम? गुरुदेव के इतना कहते ही पूरी हवेली सुनैना की चीख से गूंज उठती है। सुनैना हूँ मैं। गुरुदेव कृतिका के ऊपर एक मंत्र पढ़कर कुछ राख फेंकते हैं। कृतिका बेहोश हो जाती है और अब सुनैना की आत्मा उसका शरीर छोड़ चुकी थी। इसे ले जाओ यहाँ से। राहुल कृतिका को अपनी गोद में उठाकर उसके ऊपर पानी के कुछ छींटे डालता है। थोड़ी देर में कृतिका को होश आ जाता है। ये सब क्या हो रहा है और मेरे हाथों को क्या हुआ? हे भगवान, ये सब क्या है? मैं तुम्हें सब कुछ बताता हूँ, राहुल बोलता है। जल्दी से कृतिका को यहाँ लाओ और उसके हाथों में धागा बांधो। वो आत्मा किसी शरीर का स्पर्श चाहती थी और कृतिका ने उसे स्पर्श करा था, इसीलिए उसने इसको अपने वश में कर लिया। अब गुरुदेव जोर जोर से मंत्र पढ़ रहे थे, मानो किसी को बुला रहे हों। और दूसरे बाबा एक गोला बनाते हैं थोड़ी दूरी पर और उसमें सुनैना की आत्मा वहाँ पर आ जाती है और सबको दिखने लगती है। वो चिल्ला रही होती है। कुछ देर में मंत्र उच्चारण के बाद सुनैना की आत्मा शांत हो जाती है और फिर गुरुदेव को देखते ही उसकी आंखों से आंसू आने लगते हैं। तुम्हारी रूह नहीं कांपी किसी के साथ इतना अन्याय करते हुए? गुरुदेव आंखें बंद करके ये बोल रहे थे। गुरुदेव अब आंखें खोल लेते हैं। गुरुदेव, आप क्या बोल रहे हो? राहुल कहता है। सभी लोग आंखें बंद करके मुट्ठी बांधकर बैठ जाओ। सब लोग ऐसा करते हैं और सभी लोगों को एक दृश्य दिखने लगता है। सुनैना, उसके सिर से खून की धारा बह रही थी और वो ज़मीन पर पड़ी हुई थी। उसके ऊपर मिट्टी का तेल गिराया जा रहा था और वो अपनी जान की भीख मांग रही थी।
सामने उसके खड़ी थी रुक्मणी, राहुल की माँ, जिसके हाथ में जलती हुई माचिस की तीली थी और हंसते हुए वो कह रही थी, तू मेरा सच बताना चाहती थी, चल अब बेसच ऊपर भगवान से बताना। और एक हंसी के साथ वो उस जलती हुई तीली को सुनैना के ऊपर फेंक देती है। झट से राहुल ने आंखें खोल ली और इधर उधर देखने लगा। आपने ऐसा क्यों करा? सुनैना की आत्मा बहुत लाचारी से बोली, क्या बिगाड़ा था मैंने आपका, क्यों मुझे मारा? अब कोई नहीं बचेगा। इसके बाद सुनैना हंसने लगती है, तुम्हारे गुनहगार को सज़ा मिलेगी, लेकिन तुम मुझे क्यों मारना चाहती हो? राहुल की पत्नी कोई नहीं हो सकती इसलिए। लेकिन तुम्हारे जाने के बाद राहुल बेचारा अकेला हो गया था, क्या तुम उसे ऐसे देख सकती हो? उसका कोई जवाब नहीं आया। तब पीछे से रुक्मणी बोलती है, मैं तुम्हारी माँ नहीं हूँ। ये सुनकर सब दंग रह जाते हैं। मार दिया तुम्हारे माँ बाप को मैंने आज से 20 साल पहले। तुम्हारे दादाजी ने ये हवेली तुम्हारे पापा के नाम पर कर दी थी और हमें हवेली से सिर्फ एक कमरा और कुछ नहीं दिया था, क्योंकि हमारी कोई संतान नहीं थी। इसीलिए मैंने मार दिया तुम्हारे पापा को। हम तो तुम्हें मारने वाले थे, लेकिन पता चला कि तुम्हारे पापा ने हवेली तुम्हारी बीवी के नाम पर कर दी थी, इसीलिए हमने तुझे पाला पोसा और हवेली नाम हो जाने पर तुझे मार देने का सोचा। हमने सोचा कि तेरी शादी एक ऐसी लड़की से कराएंगे जो हमारे इशारों पर नाचे, लेकिन तूने सुनैना से लव मैरिज कर ली। फिर पता नहीं कैसे सुनैना को हमारे बारे में पता चल गया और वो तुझे हमारे बारे में बताने जा रही थी। हाँ, सुनैना मुझसे कुछ कहना चाहती थी, लेकिन उससे पहले वो स्टोर रूम में सफाई करने के लिए गई। उससे किसी ने बोला था ऐसा करने के लिए। काश मैं तभी समझ गया होता। कृतिका राहुल को संभालते हुए कहती है, एक औरत होकर दूसरी औरत के साथ आप ऐसा कैसे कर सकती हो? शर्म आनी चाहिए आपको। रानी कहती है, पुलिस को फ़ोन लगाओ। हाँ बिल्कुल, इन्हें सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन यशवंत सिंह कहाँ है? सच में यशवंत कहीं नहीं था, लेकिन वो गए कहाँ? हाँ चाचा जी, वो काफ़ी देर से इधर नहीं थे। कृतिका इधर उधर देखते हुए बोलती है। पुलिस आती है और रुक्मणी को ले जाती है और यशवंत की तलाश में लग जाती है, पर यशवंत कहीं नहीं मिला। एक साल बाद कृतिका माँ बनने वाली थी। एक दिन रानी पौधों को पानी दे रही थी कि उसकी नज़र झाड़ियों में पड़ी। उसे वहाँ कुछ लगा। उसने पास जाकर ध्यान से देखा तो वहाँ सड़ी सी बदबू आ रही थी और उसी वक्त उसकी चीख निकल जाती है। सब लोग बाहर आते हैं और देखते हैं कि वहाँ पर एक बॉडी थी जिसका सिर्फ हाथ बाहर निकला हुआ था, बाकी पूरा शरीर ज़मीन में दफन था।
सब डर गए थे। पुलिस को बुलाया गया और पुलिस ने मिट्टी खोदना शुरू करा। जैसे जैसे मिट्टी ऊपर आ रही थी वैसे वैसे एक अजीब सी बदबू आती जा रही थी। सबने अपने नाक और मुंह को ढक लिया था। जब बॉडी बाहर निकली तो सबकी रूह कांप गई, क्योंकि ये बॉडी और किसी की नहीं बल्कि यशवंत की थी। पुलिस ने बताया कि वो सिर्फ एक महीने पहले ही मरा है और उसके हाथ पर वैसे ही फोले थे जैसे सुनैना के हाथों पर थे। पुलिस के जाने के बाद सभी लोग अंदर चले जाते हैं और देवांशी एक रहस्यमय हंसी के साथ गुनगुनाती हुई चली जाती है। अगले दिन पुलिस स्टेशन से फ़ोन आता है कि रुक्मणी की रहस्यमय तरीके से मौत हो गई और एक बार फिर वही हंसी देवांशी के चेहरे पर आ जाती है। 2 दिन के बाद कृतिका ने एक लड़की को जन्म दिया जिसके हाथ पर बिल्कुल वैसे ही निशान थे जैसे सुनैना के हाथ पर थे। सभी लोग उस नन्ही परी को खिला रहे थे कि तभी डोरबेल बजी। कृतिका ने दरवाज़ा खोला तो वो चौंक गई क्योंकि बाहर देवांशी खड़ी थी और उसके हाथ में एक बड़ा सा बैग था। देवांशी अंदर आई और सब उसे गौर से देख रहे थे। अरे देवांशी, कहाँ गई थी तुम? कल जब भाभी अस्पताल गई थी तब कहाँ थी और रात को इतना बड़ा बैग लेकर कहाँ गई थी? रानी बोलती है, क्या मतलब माँ, रात को? मैं तो एक महीने पहले गई थी ना कॉलेज के काम से, और आपने ही तो मेरा बैग पैक करा था, अब आप ये क्या बोल रही हो? हाँ लेकिन तुम वापस आ गई थी और तुमने कहा था कि तुम्हारे कॉलेज का काम एक महीने बाद होगा। सब लोग हैरान हो जाते हैं और कृतिका बोलती है, इसका मतलब हमारे बीच सुनैना थी। हे भगवान, उसी ने उन लोगों को मारा था। लेकिन भाभी, मैंने एक महीने में कितने फ़ोन करे पर आप में से किसी ने कॉल ही नहीं उठाया। देवांशी बोली, चलो सब ठीक है, हम में से किसी को चोट नहीं आई। हाँ माँ, और शायद अब वो खुद इस घर में बेटी बनकर आ गई है, कृतिका बोलती है और चुप हो जाती है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की स्टोरीज़। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट्स के ज़रिए ज़रूर बताइएगा। पसंद आया तो एक लाइक भी करिएगा। आप कमेंट्स के ज़रिए मुझे अगली वीडियो का टॉपिक भी बता सकते हो। मैं अभिषेक मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।